आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे छोटी सी पेपर में ड्रॉइंग कर सकते हैं तो यह पर आप देख सकते हैं कि इसका साइज आप देख सकते हैं तो यहाँ पर में जो रिफरेंस फोटो यूज कर रहा हूँ मतमा गांधी है तो मेरे पास एत थी आप देख सकते हैं पहले ही बॉक्स मतलब ग्रीड मेथोट यहाँ पर काट के रखा हूँ मतलब एक एक बॉक्स में यहाँ टू सिमिकर के लिया हूँ तो इसको देख के में यहाँ पर भी से में ग्रीड मेथोट को यहाँ पर काट लूँगा तो यहाँ पर में टू सिमि छोड़ छोड़ कर यहाँ पर में एट बॉक्स कर लूँगा एंड में सेम दूसरी तरवी ऐसे टू सिमि छोड़ छोड़ कर में यहाँ पर एट बॉक्स कर लूँगा तो उपर भी हम टू से में छोड़ छोड़ कर सिक्स बॉक्स तयार कर लेंगे हमारा जो उपर में बॉक्स होगा उस सिक्स बॉक्स होगा और साइड में हमारा एट बॉक्स होगा तो उसको करने के बाद हम उसको लाइन टान देंगे जो ग्रीड लाइन होता है तो यहां पर सब बॉक्स तयार होने के बाद यहां पर हम नंबरिंग करने रहेते हैं ताकि समझने में बहुत ज़्यदा आसानी हो तो उपर भी हम नंबर यहां पर देख सेकते लिख दिया हूँ और साथ भी हम ऐसे नंबर लिख दिया हूँ अब वीडियो में कुछ बोलने का जरूरत नहीं परेगी तो वीडियो बहुत ज़्यादा स्लो है आपको देख की पता चल जाएगा कि में कौन-कौन सी जगह पर कैसे आउटलाइन ड्राइन कर रहा हूँ तो वीडियो को पुरा देख देखते रही है और वीडियो अगर आपको थोड़ी पसंद आ रहे है तो जल्दी से लाइक ज़रू करना और चैनल पर अगर नहीं हो तो जल्दी सब्सक्राइब कर देना एंड में डेस्क्रिप्शन पर भी इस रिफ्रेंस फोटो का लिंक दे दोंगा तो आजा के आ कर देखते हैं कर देखते हैं कर देखते हैं कर देखते हैं कर दो कर दो तो आउटलाइन हमारा पुड़ा कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते काफी जाधा अच्छा लग रहे तो इसका दूसरा पाट में में इसको वाटर कलर से करके दिखाऊंगा तो वीडियो अगर आपको थो भी पैसंद आ रहे तो एक लाइक जरूर करना तो मिलते हैं इसका दूसरा पाट में बाई